Hello friends, welcome back to my channel Beautica Square. तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में आपके साथ Garnier skin natural का हाइड्रा बॉम्ब सीरम मास्क का जो है रिव्यू करूंगी और इसे अपनी स्किन पे अप्लाई करके दिखाऊंगी और कुछ बातें इसके बारे में आपके साथ शेयर करूंगी कि शीट मास्क को कब और क्यों आपको अपनी स्किन पे अप्लाई करना चाहिए और इस शीट मास्क के हमारी स्किन के लिए क्या बेनिफिट हैं, क्या ये रिजल्ट हमारी स्किन को देता है, वो भी आपके साथ शेयर करूंगी। चलिए तो बिना किसी देरी के वीडियो को हम फटाफट से शुरू कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, जिस तरह से कि सर्दियां जा चुकी हैं और गर्मियों का मौसम जो है शुरू हो चुका है, तो गर्मियों में जब हम धूप से, पसीने से, डर्ट पॉल्यूशन से हो करके जब घर वापस आते हैं तो हमें अपने फेस जो है बहुत हैवी हैवी सा फील होता है। स्पेशली जब जब अपने फेस पे हमने मेकअप किया होता है और पसीने के कारण जो होता है मे, मेकअप के ऊपर जो है डर्ट पॉल्यूशन चिपक जाता है और स्किन जो है हमें बहुत ही हैवी हैवी सी फील होने लगती है। स्किन हमारी रेड हो जाती है और कुछ ज़्यादा सी जलन सी हमारी स्किन में होने लगती है। तो उस टाइम हम सोचते हैं कि कुछ ऐसा अपनी स्किन पे अप्लाई करें जिससे कि हमारी स्किन को डीपली हाइड्रेशन मिले, हमारी स्किन बिल्कुल रिफ्रेश हो जाए, स्मूथ हो जाए और एकदम काम और कूल हो जाए। तो उस समय जो है आपको शीट मास्क अपनी स्किन पे अप्लाई करना चाहिए। तो आज जो मैं शीट मास्क अपनी स्किन पे अप्लाई करूंगी वो है Garnier skin natural का हाइड्रा बॉम्ब सीरम मास्क। इसमें ऐड किया गया है हाइलुरोनिक एसिड प्लस पोमोग्रेनेट। ये है फॉर ड्राई स्किन के लिए, डिहाइड्रेटेड स्किन के लिए। और इस सीरम में जो है वन बॉटल ऑफ सीरम जो है ऐड किया हुआ है। ये sheet mask sulphate and paraben free है, वेगन है, बायोडिग्रेडेबल जो है शीट मास्क है ये। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप बताती हूँ कि शीट मास्क को आपको किस तरह से अप्लाई करना है। तो बाहर से आके एकदम से आपको अपने फेस को वॉश नहीं करना है। आप थोड़ी देर रिलैक्स करें, अपनी बॉडी को रिलैक्स करें और 10-15 मिनट जब तक आप रिलैक्स कर रहे हैं तब तक आपको क्या करना है, जो शीट मास्क आपको यूज़ करना है उसे फ्रिज में रख दें ताकि वो 15 मिनट तक फ्रिज में रहे और ठंडा हो जाए। देन उसके बाद उसे आपको अप्लाई करना है।
और नेक्स्ट
स्टेप में आपको क्या करना है, अगर आपने फेस पे मेकअप किया तो मेकअप को रिमूव करना है। रिमूव करने के लिए आप कोई भी ऑयल ले सकते हैं या तो जो मेकअप रिमूवर वार्म होता है वो यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है मैं डॉक्टर सेज का क्लींजिंग ऑयल जो है यूज़ कर रही हूँ। बहुत ही अच्छा ऑयल है ये। आपका मेकअप कैसा भी हो, कितना भी हैवी हो, फुल कवरेज हो, उसे बहुत अच्छी तरह से ये रिमूव कर देता है। तो इसकी दो चार ड्रॉप्स जो है मैं इस तरह पैड के ऊपर ले लूँगी, कॉटन पैड पे। और पहले तो अपने नोज़ के एरिया को क्लीन करूँगी क्योंकि नोज़ के साइड के एरिया में जो होता है डर्ट जो होता है, डस्ट जो होता है बहुत जल्दी जो है चिपकता है। तो पहले मैं उसे क्लीन करूंगी, देन उसके बाद मैं आई मेकअप को क्लीन करूंगी। जो भी मैंने मस्कारा अप्लाई किया है, काजल अप्लाई किया है, उसे रिमूव करूंगी। देन लिपस्टिक को रिमूव करूंगी और उसके बाद पूरा अपना जो बेस मेकअप मैंने किया है उसे रिमूव करूंगी।
तो इस तरह से आपको मेकअप को पहले रिमूव करना है अच्छी तरह से और उसके बाद कोई भी सॉफ्ट सा कपड़ा लें जो कि जैसे कि माइक्रोफाइबर के जो कपड़े होते हैं बहुत सॉफ्ट होते हैं, आपकी स्किन में बिल्कुल भी कोई भी किसी भी तरह का रैश नहीं करते हैं। उससे अपने फेस को अच्छी तरह से क्लीन कर लूँगी मैं यहाँ पे। और फिर इसके बाद नेक्स्ट स्टेप में मैं अपने फेस को वॉश करूँगी। तो फेस वॉश करने के लिए मैंने यहाँ पे निविया का फेस वॉश लिया है। बहुत ही अच्छा फेस वॉश है, बिल्कुल भी आपकी स्किन को जो है ड्राई नहीं करता है वॉश होने के बाद। तो मैंने अपना फेस वॉश कर लिया है, अब मैं टॉवल से क्लीन कर लूँगी अपने फेस को। अब हमारा फेस अच्छी तरह से क्लीन हो चुका है। अब हम अपने फेस पर जो है sheetmask अप्लाई करेंगे। तो sheetmask को मैं इस तरह से साइड से ओपन कर लूँगी और अपने पूरे फेस पे अप्लाई कर लूँगी इसे अच्छी तरह से। तो किस तरह से इसे अप्लाई करना है आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो अंदर से देख सकते हैं कुछ इस तरह का sheetmask है, बहुत ही ज़्यादा सीरम इस sheetmask में भरा हुआ है और जस्ट अभी इसे मैंने फ्रिज फ्रिज से निकाला है और बहुत ही ठंडा ठंडा ये मुझे लग रहा है। जब मैं इसे फेस पे अप्लाई करूँगी तो आपको बहुत अच्छा जो है बहुत अच्छा आपकी स्किन को बिल्कुल कूल और काम कर देगा, रिफ्रेश कर देगा बिल्कुल। तो ये जो sheetmask है ये क्लेम करता है कि ये आपकी स्किन को जो है पूरा हफ्ता तक जो है हाइड्रेटेड रखता है और इसे अप्लाई करने के बाद आपकी स्किन जो है स्मूथ हो जाती है और कॉम्प्लेक्शन जो है आपकी स्किन का वो रेडिएंट हो जाता है। तो बहुत ही अच्छा sheetmask है। इस तरह से इसे आपको अपने फेस पे अप्लाई कर लेना है और जस्ट फिर 15 मिनट तक इसे आपको अप्लाई करके रखना है और फिर उसके बाद इसको आपको रिमूव कर देना है। और इस sheetmask में जो है हाइलुरोनिक एसिड ऐड किया है। तो हाइलुरोनिक एसिड आपको पता ही है कि हाइलुरोनिक एसिड में हज़ार गुना जो है वाटर को स्टोर करके रखने की जो है क्षमता होती है, तो वो आपकी स्किन में जो है वाटर को जो है स्टोर करके रखता है और जिससे कि आपकी स्किन हाइड्रेटेड प्लम्प और स्मूथ रहती है।
और अगर इसमें एक्स्ट्रा
सीरम बच जाता है तो उसको आप स्टोर करके भी रख सकते हैं, किसी भी कंटेनर में आप स्टोर कर सकते हैं और बिना sheetmask के भी सीरम को जो है आप डेली अपने फेस पे अप्लाई कर सकते हैं। तो 15 मिनट हो चुके हैं, मैं इसे रिमूव कर दूंगी। तो इस तरह से आपको इसे रिमूव करना है और अगर आपके लगता है कि आपके फेस पे या स्किन पे थोड़ा सीरम रह गया है तो इसके बाद आपको 1 से 2 मिनट तक जो है अपने स्किन पे मसाज करें अच्छी तरह से। जितना भी सीरम है उसको अच्छी तरह से अपनी स्किन पे जो है पेनिट्रेट होने दें, एब्जॉर्ब होने दें। तो इसे रिमूव करने के बाद मुझे अपनी स्किन जो है बहुत ही रिफ्रेश सी फील हो रही थी। बिल्कुल मेरी स्किन जो है, जो भी धूप के कारण मेरी स्किन में जो जलन हो रही थी और जो भी रेडनेस हुई थी बिल्कुल वो ठीक हो गई और स्किन जो है मेरे को बिल्कुल रिफ्रेश लग रही थी, हाइड्रेट लग रही थी। तो बहुत ही अच्छा sheetmask है, गार्नियर का sheetmask है ये और इसमें काफ़ी तरह के वेरिएंट आपको मिल जाते हैं। बहुत तरह के sheetmask जो हैं गार्नियर ने लॉन्च किए।
आप
आप इसे मेकअप करने से पहले भी यूज़ कर सके तो sheetmask को आप नाइट टाइम में यूज़ करें।
और हो
नाइट टाइम में बहुत अच्छे बेनिफिट sheetmask आपकी स्किन को देता है।
तो फ्रेंड्स
ये था आज का वीडियो जिसमें हमने Garnier skin natural के hydra bomb serum mask के बारे में डिटेल में बात की। तो ये sheetmask जो है आपको किसी भी ऑनलाइन एप्लीकेशन में मिल जाएगा और आपके नियर बाय स्टोर में भी मिल जाएगा।
तो लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिया है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करें और इस तरह के और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को हिट कर दें ताकि आपको न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन जो है टाइम से मिल पाए और आप मेरे वीडियो देख पाएँ। तो चलिए मिलती हूँ फिर आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।